Thanks for watching this video guys. आज मैंने पार्टी eye makeup करके इनका रखा है। आप देख सकते हैं कि ये मेकअप बहुत ही सिंपल और बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा है। अगर आपको ये मेकअप का वीडियो देखना है, आपको tutorial सीखना है तो प्लीज़ वीडियो बिना स्किप करे देखिएगा। फर्स्टली मैंने यहाँ पे कंसीलर अप्लाई करा है इनकी आईज़ पे। कंसीलर लगाने के बाद यहाँ पे मैं ब्लेंडर से इसे ब्लेंड कर रही हूँ। कंसीलर ब्लेंड करने के बाद यहाँ पे मैं लूज़ पाउडर अप्लाई कर रही हूँ। आई शेडो में मैं firstly cream shade eye shadow apply कर रही हूँ, तो इसे मैं क्रीज लाइन पे अप्लाई कर रही हूँ इनकी। इसके बाद मैं ब्राउन शेड आई शेडो ले रही हूँ, इसे मैं इनकी आईलेट पे अप्लाई कर रही हूँ। इसे मैं ब्रश से काफ़ी देर तक अच्छे से ब्लेंड करके अप्लाई करना है ताकि इसका शेड काफ़ी अच्छा दिखे।
Trying everything to make me heal. You and I, I thought we had a deal. If I have you, I'm not lonely. But if you wanna go sometime, if you wanna leave this town, baby, I'm lost, I'm fading now. Baby,
इसके बाद मैं सिमरी गोल्डन आई शेडो लेकर इसे अप्लाई करने जा रही हूँ उनकी आईज़ पे। मैं यहाँ पे इसे फिंगर में लेके इनके आईज़ पे लगा रही हूँ। इनके आईज़ पे थोड़ा लाइट सा ही लगाना है। इसके बाद मैं इनकी आईज़ पे जेल लाइनर अप्लाई करने जा रही हूँ। यहाँ पे मैं लाइनर थिन ही रखूँगी because इनका जो आई शेडो का शेड्स है ये बहुत लाइट है, तो इसलिए यहाँ पे मैं थिन लाइनर अप्लाई कर रही हूँ।
Oh my God, can I stay this high? This high, yeah. Oh my God, can I stay this high? With you, yeah. Oh my God, can I stay this high? This high, yeah. Oh my God, can I stay this high? With you, yeah.
यहाँ पे आईज़ के नीचे मैं कंसीलर अप्लाई करके इसे वैसे ही ब्लेंड कर रही हूँ। एंड इसके बाद हमें थोड़ा सा लूज़ पाउडर से इसे सेट करना है।
Stay high for the most of time. Meet a stranger, jump right in your car.
इसके बाद मैं इनकी आईज़ पे Kajal apply कर रही हूँ।
Waking up on your sofa, next to half-filled bottles from last night. I don't even know where we are. I'm naked and I don't know yet.
काजल लगाने के बाद यहाँ पे मैं ब्रश में ब्लैक आई शेडो लेकर इसे ब्लेंड कर रही हूँ इनकी वाटर लाइन पे। इसके बाद मैं अगेन ब्राउन शेड ले रही हूँ। इसे मैं ब्लैक आई शेडो के जस्ट नीचे ब्लेंड करूँगी ताकि ये ऊपर वाले आई शेडो से मैच करे। यहाँ पे मैं इनकी आईज़ के कॉर्नर पे गोल्डन हाइलाइटर अप्लाई कर रही हूँ। इसके बाद मैं मस्कारा आईज़ पे अप्लाई कर रही हूँ।
Make me feel again, again, I wanted something real. Just escape for a moment. Trying everything to make me heal. You and I, I thought we had a deal. If I have you,
and last में मैं इनका आईब्रो फिल कर रही हूँ।
But if you wanna go sometime, if you wanna leave this town, baby, I'm lost, I'm fading now. Baby, I'm lost, I'm fading now. Tell me if you wanna go sometime. Yeah, we could be alone tonight. Baby, I'm lost, I'm fading now. Baby, I'm lost, I'm fading now.
तो गाइज़ आप इनके eye makeup का लास्ट लुक देख सकते हैं। ये काफ़ी सिंपल और श्योर eye makeup है और इसे आप अपने आप भी अप्लाई कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक एंड कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा।